एक न्यूज़ जो निकल करके आ रही है उसमें कहा जा रहा है कि अब PM Kisan सम्मान निधि योजना का लाभ पति पत्नी दोनों उठा सकते हैं। इसकी क्या सच्चाई है आज हम लोग इसी के बारे में जानेंगे और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा ना होकर के काफ़ी शॉर्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो हम सीधा सीधी चलते हैं। सबसे पहले आप यूट्यूब पर अगर आएंगे और इस इस टाइप का थंबनेल वाला वीडियो काफ़ी ज़्यादा देखेंगे जिसमें लिखा हुआ है कि पति पत्नी दोनों इसका लाभ उठा सकते हैं। इस प्रकार से काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ आपको देखने को मिलेगा। क्या इसमें सच्चाई है या नहीं है, इन्हीं सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। देखिए यहाँ पर एक वीडियो है जिसमें लिखा हुआ है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना तीस अक्टूबर तक नए नियम लागू, पति पत्नी दोनों उठा सकते हैं लाभ। ऐसे करके जो है वो यूट्यूब पर आपको ढेरों वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें ऐसा कहा जा रहा है कि PM Kisan योजना का लाभ आप पति और पत्नी दोनों उठा सकते हैं। तो आइए हम लोग जानते हैं इसकी सच्चाई कि क्या इसको लेकर के क्या नियम दिया गया है, और मैं आपको विथ प्रूफ दिखाऊंगा, प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम फिलहाल अभी जो है वो P M Kisan dot G O V dot in जो कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर है। और इस पर जब आप आएंगे तो यहीं पर आपको जो है वो नियम मिलेगा। इस वेबसाइट पर जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर एक नियम मिलेगा। देखिए क्या लिखा हुआ है, PM Kisan is a central sector scheme with hundred percent funding from government of India. यानी PM Kisan जो है वो एक सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाया गया योजना है जिसमें एक सौ प्रतिशत जो हिस्सेदारी है वो केंद्र सरकार की है। एक बारह दो हज़ार अठारह से ये लागू हुआ है। हर साल छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं तीन किस्तों में, जिनके पास ज़मीन है ऐसे किसानों को। और ये सॉरी ये किसानों को नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, all land holding farmer families, मतलब ये छः हज़ार रुपये का लाभ जो है वो किसान को नहीं मिलता है बल्कि किसान के परिवार को मिलता है। यानी एक परिवार को छः हज़ार रुपये मिलता है। दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तों में छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं पर ईयर। और ये जो है ये किनको मिलता है, all land holding farmer families, मतलब सभी वो किसान जिनके पास ज़मीनें हैं उनको इसका लाभ मिलता है। तो यहाँ पर जो शब्द लिखा हुआ है वो फैमिली लिखा हुआ है। तो फैमिली शब्द का क्या मतलब है, फैमिली शब्द का देखिए यहाँ पर उसका मतलब लिखा हुआ है कि एक फैमिली शब्द का मतलब है हस्बैंड, वाइफ और माइनर चिल्ड्रन, यानी 18 से कम उम्र के बच्चे। पति पत्नी और 18 साल से कम उम्र के बच्चे को मिला करके एक परिवार माना जाता है और इस परिवार में एक ही व्यक्ति को 6000 रुपया मिलना है। नियम जो लिखा हुआ है वो यही है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। हम आपको P M Kisan dot G O V dot in जो ऑफिशियल वेबसाइट है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की, उस पर मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आप ये काम बिल्कुल भी ना करें।
पति पत्नी दोनों को इस योजना का लाभ नहीं मिल सकता, किसी एक को ही मिल सकता है, क्योंकि नियम है कि एक परिवार को दो दो हजार रुपए की तीन किस्तें एक साल में देनी है, यानी छह हजार रुपया एक परिवार को देना है। एक परिवार के सभी सदस्यों को नहीं देना है, ऐसा नहीं लिखा हुआ है, एक परिवार को देना है। एक परिवार का मतलब हुआ हस्बैंड, वाइफ और माइनर चिल्ड्रन। भले अगर कभी ऐसा होता है कि पति पत्नी है और बच्चे का उम्र अठारह से ज़्यादा हो गया है तो फिर उस बच्चे को अलग से मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर वो डेफिनेशन के अनुसार से जो कहा जा रहा है कि हस्बैंड वाइफ और 18 से कम उम्र के बच्चे ही एक परिवार हैं। 18 से ऊपर जैसे ही बच्चे का उम्र हो गया तो वो एक अलग परिवार के सदस्य हो जाएंगे, इस परिवार के सदस्य में नहीं रहेंगे, इसलिए उनको इसका लाभ मिल सकता है। तो ये जो तमाम प्रकार के जो यूट्यूब पर वीडियोज़ आ रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है कि पति पत्नी दोनों को इसका लाभ मिल सकता है, ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल निराधार है, इसमें ज़रा सा भी सच्चाई नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है कि आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, आपसे जो है वो पैसा रिकवरी किया जा सकता है, क्योंकि ये नियम ही नहीं है कि एक परिवार में दो लोगों को जो है वो ये इस योजना का लाभ मिले। एक परिवार में एक ही व्यक्ति को लाभ मिलेगा। अगर आपके परिवार में दो व्यक्ति लाभ ले रहे हैं तब आपको क्या करना है, आपको क्या करना है कि यहाँ पर एक ऑप्शन है voluntary surrender of PM Kisan, इसके ऊपर क्लिक करके एक जो दूसरा व्यक्ति है वो सरेंडर कर सकते हैं, मतलब वो लाभ ना उठाएं। एक परिवार में एक ही लोगों के लिए ये स्कीम है, आप इसका गलत फायदा ना उठाएं, अन्यथा आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है और फिर आपको ये वाला ऑप्शन ना अपना करके ऑनलाइन रिफंड वाला ऑप्शन कर अपनाना होगा। मतलब मैंने अभी आपको जो दिखाया ये जो है वो वॉलंटरी सरेंडर, अगर आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई होती है तो ये देखिए ऑनलाइन रिफंड का जो ऑप्शन है इसके ऊपर जाकर के आपको सारे के सारे पैसे वापस करने होंगे। इसलिए आप बिल्कुल सावधान रहें और इसको एक परिवार में एक ही व्यक्ति इसका लाभ उठाए। धन्यवाद।